Hello my lovely YouTube family, Savi this side, welcome to my YouTube channel. I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे और मैं भी एकदम फाइन हूँ। तो चलिए टाइमलाइंस में बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं आज की मोस्ट शॉकिंग टाइमलाइन से। मोस्टली कमेंट्स में जो एप्लीकेंट्स पूछते हैं वो October के एप्लीकेंट्स होते हैं कि हमारी पीपीआर कब तक आएगी। मैं कल की ही वीडियो में देख रही थी, काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि हम October के एप्लीकेंट्स हैं और हमारी पीपीआर कब तक आ सकती है, क्या प्रेडिक्शन हो सकते हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस हो सकती हैं। तो आज जो पीपीआर सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं वो October मंथ से ही है। I know बहुत लकी एप्लीकेंट ये हैं और इन्होंने अप्लाई इंडिया से ही किया था और सिक्स October 2021 में इन्होंने अप्लाई किया था। इनका मेडिकल अपडेट हुआ था ट्वेल्थ जनवरी 2022 को एंड इनका रिव्यू स्टार्ट हुआ था जनवरी थर्टी 2022 को। सो, ये बहुत ही लकी हैं। I know IRCC randomly case pick कर रही है क्योंकि अभी तक October से कोई पीपीआर नहीं दिखी थी। ये फर्स्ट पीपीआर मैं देख रही हूँ, अगर आप लोगों का पता ही नहीं है, लेकिन मैं फर्स्ट पीपीआर ये देख रही हूँ जो October के मंथ से है। सो, आप भी लकी हो सकते हैं, IRCC आपकी भी फाइल पिक कर सकती है। लेकिन और हम क्या कर सकते हैं अपना एक कैटेगरी जानने के लिए, हम कमेंट सेशन में अपने अपने स्टेटस बता सकते हैं। लाइक अगर हम October मंथ के एप्लीकेंट हैं तो हमारा रिव्यू स्टार्ट हुआ है या नहीं, या फिर इसी तरह की डिटेल्स हम शेयर कर सकते हैं कि हमारा मेडिकल अपडेट हुआ है। तो आपको आपकी तरह के सिमिलर लोग मिल जाएंगे और एक दूसरे से आप कंपेयर कर सकते हैं कि उनकी भी सेम सिचुएशन है या नहीं। इससे आप अपनी पीपीआर की एक्सपेक्टेड डेट पता कर सकते हैं। सो कमेंट सेशन में एक दूसरे से जानिए, क्योंकि आप कमेंट सेशन में जब डिस्कस करेंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा आपकी पीपीआर को लेकर। अगर हम देखें नेक्स्ट पीपीआर को, तो इन्होंने अप्लाई किया था ट्वेल्थ जुलाई 2021 को। बायोमेट्रिक इनके हुए थे थर्टीएथ अगस्त को। मेडिकल इनका अपडेट हुआ था टेंथ फरवरी 2022 को। रिव्यू स्टार्ट हुआ था सेवेंथ मार्च 2022 को एंड इन्हें पीपीआर मिली है एट्थ मार्च को। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू you जिनको भी पीपीआर रिसीव हो रही है ना, मुझे लगता है कि जो वीडियो देख रहा है, जो कमेंट कर रहा है, मीन्स सारे ही लोगों को अपनी खुशी भी उनकी खुशी में दिख रही होगी। लाइक हम इमेजिन कर लेते हैं यार हम भी कभी अपनी पीपीआर टाइमलाइन ऐसे ही शेयर करेंगे और सब लोग हमारी हैप्पीनेस में हमारा साथ देंगे। तो बहुत सभी लोगों को आपकी पीपीआर की खुशी है, जिन भी लोगों को पीपीआर रिसीव हो रही है, बहुत बहुत बधाई आपको। नेक्स्ट पीपीआर टाइमलाइन हमारे पास है सिक्सटीन अप्रैल की फाइल सबमिटेड है। बायोमेट्रिक इनका अपडेट सेम डे को ही हो गया था। मेडिकल अपडेट इनका हुआ है टेंथ नवंबर को। रिव्यू स्टार्ट हुआ है टेंथ नवंबर को एंड सेवेंथ मार्च 2022 को इन्हें पीपीआर मिली है after three refusals. So many many congratulations to you, because जिन लोगों ने रिफ्यूजल्स फेस किए रहते हैं उनका पेशेंस लेवल अलग ही लेवल का होता है। So hats off to you for your patience and congratulations to you for your PPR.
नेक्स्ट ppr timeline हमारे पास है ट्वेंटी नाइन्थ जून की इन्होंने फाइल अप्लाई की थी। 26 जुलाई के इनके बायोमेट्रिक थे। मेडिकल अपडेट इनका हुआ था नाइनटीन नवंबर को। पीपीआर इन्हें रिसीव हुई है एट्थ मार्च 2022 को। Congratulations to you. Next PPR timeline हमारे पास है, अप्लाई हुई थी फाइल 17 अप्रैल 2021 में। बायोमेट्रिक इनका हुआ था अप्रैल 28 2021 में एंड मेडिकल अपफ्रंट था और अपडेट हुआ था रिव्यू के साथ ही ट्वेल्थ नवंबर 2021 को। विजिटर वीजा भी इन्होंने अप्लाई किया था 24 फरवरी 2022 को, जिसमें इन्हें रिफ्यूजल मिल गया था मार्च फोर्थ को एंड रीजन यही था कि ये एलिजिबिलिटी को मीट नहीं कर सकते हैं, बट इन्हें finally spouse open work permit की जो है पीपीआर रिसीव हुई है। So many many congratulations to you. Next PPR timeline हमारे पास अगेन जून से है। फाइल सबमिट हुई थी एट्थ जून 2021 को। बायोमेट्रिक इनके हुए थे ट्वेंटी जून 2021 को। मेडिकल अपडेट हुआ था सेकेंड दिसंबर 2021 को। रिव्यू एंड पीपीआर रिक्वेस्ट इन्हें आई थी एट्थ मार्च 2022 को। Many many congratulations to you. So next जो टाइमलाइन है उनको पीपीआर रिसीव हुई है एट्थ मार्च 2022 को। इनकी फाइल सबमिट हुई थी ट्वेंटी सेवेंथ मई को। बायोमेट्रिक इनके हुए थे जुलाई 26 2021 में। मेडिकल इनका अपफ्रंट था थर्टीन दिसंबर 2021 का। एडिशनल डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट इन्हें आई थी फर्स्ट मार्च 2022 को, जिसमें इनसे थ्री लेटेस्ट पे स्टब्स मांगी गई थी इनके स्पाउस की और इन्हें फाइनली पीपीआर रिसीव हुई है एट्थ मार्च को। एंड नेक्स्ट है विजिटर वीजा का रिफ्यूजल केस, जिन्होंने न्यू पोर्टल में अप्लाई किया था। इन्होंने रीजन दिया था इनविटेशन का कि मेडिकल इमरजेंसी है, बट फिर भी इनकी फाइल रिफ्यूज की गई एंड रिफ्यूजल का रीजन फंड्स रिलेटेड दिया गया है। इन्होंने अप्लाई किया था ट्वेंटी सेवेंथ फेब 2022 को एंड इन्हें रिफ्यूजल मिला है एट्थ मार्च 2022 को। नेक्स्ट हम बात करें अगर आ, कल के ही कमेंट सेशन में कंवलजीत सिंह जी ने अपनी टाइमलाइन तो शेयर नहीं की है, लेकिन पीपीआर आने की खुशी जाहिर की है और इन्होंने बोला है कि इनको पीपीआर रिसीव हुई है एट्थ मार्च को और इन्होंने फाइल अप्लाई की थी फिफ्थ अप्रैल 2021 में। Many many congratulations to you sir. Next कल के ही कमेंट सेशन से एक कमेंट है यहाँ पर। Hi Savi ma'am, good morning, I got visa, okay, study visa approved on November 2021, UCW Vancouver. आपको बता दूं मैं भी सेम कॉलेज से ही, मैंने भी एमबीए किया है, मैं भी उसी कॉलेज की पास आउट हूँ, इसलिए मेनली मैं ये कमेंट डिस्कस कर रही हूँ। Then we applied for SOWP for my husband on December 22, 2021. Medical updated on December 23, 2021. Biometric हुए थे 7 जनवरी 2022 को। Now in new portal we could see no additional documents required. Background verification and review of eligibility is in progress. Please let us know when we can expect our PPR. Is there any conditions like should I land in Canada within 6 months once my study visa got approved? तो मैम ऐसा नहीं है कि हमें छः महीने ही पूरे होने चाहिए Canada में। मेरी कुछ फ्रेंड्स ने जैसे अपने स्पाउस की फाइल लगाई थी तो लाइक फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट होने के बाद एनरोलमेंट लेटर कॉलेज से मिलता है और हम फाइल लगाते हैं जब, तो उस टाइम पे काम वन मंथ या टू मंथ्स में मैक्सिमम होता था, तो उनके स्पाउस जस्ट टू मंथ्स के बाद ही यहाँ पहुँच गए थे, या कुछ ने इंडिया से ही फाइल अप्लाई की थी तो फर्स्ट सेमेस्टर के लास्ट में वो हमारे सामने थे। वो लोग लकी थे। अभी टाइम जो बढ़ गया है वो हम लोग फेस करें, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमें सिक्स मंथ्स ही होने चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास ppr timeline है। इन्होंने अप्लाई किया है 31 मार्च 2021 में। बायोमेट्रिक इनके हुए हैं फिफ्थ अप्रैल 2021 में। Medical pass and review start same date को हुआ है 27 अक्टूबर 2021 को एंड पीपीआर रिसीव हुई है एट्थ मार्च 2022 को। नेक्स्ट हमारे पास टाइमलाइन है, इन्होंने फाइल सबमिट की थी थर्टीएथ सितंबर 2020 को। जी हाँ, ये 2020 का केस है। इनके बायोमेट्रिक डन हुए हैं सेवनटीन्थ नवंबर 2020 को दुबई से। अपफ्रंट मेडिकल इनका था थर्टीएथ अप्रैल 2021 का। मेडिकल रिक्वेस्ट इन्हें आई थी टेंथ नवंबर 2021 को। डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट इन्हें आई थी फिफ्टींथ नवंबर 2021 को। इन्होंने ईमेल की थी एमपी को इलेवेंथ फरवरी 2022 को एंड इन्हें पीपीआर रिसीव हुई थी एटीन्थ फरवरी 2022 को। मैं ये इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि कल का एक क्वेश्चन था कि हमें पासपोर्ट स्टैम्प में कितना टाइम लगेगा, तो इनका पासपोर्ट जो प्रिंटिंग के लिए गया था वो हो गया था ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 2022 को एंड रिसीव हुआ है एट्थ मार्च 2022 को। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने दिन इनके लगे हैं, I guess two weeks. तो गाइज ये थी आज की टाइमलाइंस। मिलते हैं कल नए व्लॉग में नई टाइमलाइंस के साथ, और भी ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ, और भी ज़्यादा कमेंट्स के साथ, क्योंकि इस बार के आप कमेंट सेशन में कमेंट्स करने वाले हैं अपने एप्लीकेशन के स्टेटस, ताकि आप जान सकें कि किस मंथ के एप्लीकेंट्स का रिव्यू स्टार्ट हुआ है या मेडिकल अपडेट हुआ है या कब तक चांसेस है पीपीआर आने के। So I will be waiting for your comments, your replies, your discussion. तब तक के लिए bye bye, take care, see you in tomorrow's vlog.